नमस्कार। अमूमन हर महीने की पहली तारीख से कई सारे बदलाव हमारी ज़िंदगी में होते हैं, चाहे हम बैंकों की छुट्टी की बात करें या फिर सैलरी मिलने की बात करें या फिर हम बात करें एलपीजी सिलेंडर, पेट्रोल, इन रोज़मर्रा के ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाली चीज़ों के दाम में बढ़ोतरी की। जी हाँ, कई सारे बदलाव देखे जाते हैं और इस बार तो 1 जून खासकर bihar वासियों के लिए तो बेहद खास है। वो इसलिए क्योंकि 1 जून लॉकडाउन की अंतिम तारीख अभी फिलहाल राज्य सरकार की तरफ से रखी गई है। अगर लॉकडाउन उस दिन खत्म हो जाता है तो जाहिर सी बात है लोगों की ज़िंदगी में थोड़ा सा बदलाव आएगा। लेकिन इन सब के बीच और भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका सीधा असर आपकी ज़िंदगी पर पड़ेगा। जी हाँ, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर 1 जून से क्या कुछ नए बदलाव, क्या कुछ नए नियम सामने आ रहे हैं जिसका सीधा असर आपके ज़िंदगी पर, आपके पॉकेट पर पड़ने वाला है। तो ध्यान से अंत तक इस वीडियो को ज़रूर सुनिएगा। 1 जून की तारीख हमारे लिए कई मायनों में ध्यान रखने लायक होती है। नया महीना आते ही सबसे पहला हमारा ध्यान महीने की छुट्टियों पर जाता है। बैंक से जुड़े कामों के लिए देखना होता है कि हमने जो दिन तय कर रखा है कहीं उस दिन छुट्टी तो नहीं। बहुत सारे बैंकों ने तो कुछ बदलाव के लिए जून 1 तारीख की मुकर्रर कर रखी है। यदि आप बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहक हैं, केनरा बैंक के ग्राहक हैं या फिर सिंडिकेट बैंक के ग्राहक हैं तो आपके लिए 1 जून की तारीख अहम है। 1 जून से बैंक ऑफ बड़ौदा ग्राहकों के लिए चेक से पेमेंट से जुड़े नियम बदलने वाला है। वहीं केनरा और सिंडिकेट बैंक के ग्राहकों के लिए आईएफएससी कोड बदलने वाला है। इसके साथ साथ 1 जुलाई से और 1 जून से पेमेंट करने का तरीका बैंक ऑफ बड़ौदा में बदल जाएगा। बैंक ऑफ बड़ौदा के ग्राहकों के लिए 1 जून 2021 से चेक से पेमेंट करने का तरीका बदलने वाला है। धोखाधड़ी का शिकार होने से बचाने के लिए बैंक ने ग्राहकों के लिए पॉजिटिव पे कंफर्मेशन अनिवार्य किया है। पॉजिटिव पे सिस्टम एक प्रकार से फ्रॉड पकड़ने वाला टूल है। बीओबी के अधिकारियों का कहना है कि ग्राहकों को पॉजिटिव पे सिस्टम के तहत चेक की डिटेल्स को तभी रिकन्फर्म करना होगा जब वो 2 लाख रुपए या इससे ज़्यादा से बैंक चेक जारी करेंगे। यह नियम 1 जून से लागू हो जाएगा। इसके साथ साथ रसोई गैस सिलेंडर के दामों की बात करें तो 1 जून से एलपीजी यानी कि रसोई गैस सिलेंडर के रेट में बदलाव संभव है। अमूमन हर महीने तेल कंपनियां रसोई गैस सिलेंडर के नए दाम जारी करती है। कई बार तो महीने में 2 बार भी बदलाव देखे जाते हैं। फिलहाल 14.2 केजी वाले एलपीजी सिलेंडर की कीमत 809 रुपये है। 14.2 केजी वाले सिलेंडर के अलावा 19 केजी वाले सिलेंडर के दाम में भी बदलाव संभव है। हालांकि ज़रूरी नहीं कि 1 जून को ही नई कीमतें जारी हो, कई बार रेट समान ही रहते हैं। पीपीएफ, एनएससी, केवीपी और सुकन्या समृद्धि जैसी स्मॉल सेविंग स्कीम्स की ब्याज दरों में बदलाव इसी महीने होना है। सरकार की ओर से हर महीने तीन महीने पर स्मॉल सेविंग स्कीम की नई ब्याज दरें लागू की जाती है। कई बार ऐसा होता है कि पुरानी ब्याज दरें ही रिवाइज कर दी जाती है। बीते 31 मार्च को वित्तीय वर्ष 2021 की अंतिम तिमाही खत्म होने पर घटाकर नई ब्याज दरें जारी की गई थी, जिसे 24 घंटे के भीतर वापस ले लिया गया था और पुरानी दरें ही रह गई थी। अब 30 जून को फिर से नई ब्याज दरें लागू की जाएंगी। तो जाहिर सी बात है, नया महीना आते ही हमारा ध्यान कई सारी बातों की ओर जाता है, चाहे बैंक की छुट्टियां हों या फिर आपकी छुट्टियां हों, इन तमाम बातों को ध्यान में हम सभी लाते हैं और यही वजह है कि हमने आपकी मदद की है और इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ भी बदलाव सामने हैं, जो कुछ भी नियम में बदलाव हैं, अलग-अलग बैंकों की बात करें, बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें, सिंडिकेट बैंक की बात करें, केनरा बैंक की बात करें, तो इन बैंकों के नियम में कुछ बदलाव किए जाएंगे, जिसकी जानकारी हमने आपको विस्तृत रूप से इस वीडियो के माध्यम से दी है। साथ ही साथ ब्याज दरों की बात करें तो उनमें भी बदलाव है, एलपीजी सिलेंडर के दामों में बदलाव है, पूरी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दी है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज़्यादा अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहें, लेकिन अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा।